अभी तक पर्याप्त मात्रा में हुई बारिश और धूप के कारण कपास की वृद्धि जोरदार है। इससे किसानों को कपास का अधिक उत्पादन मिलने की उम्मीद है। अनुमान है कि अगर बारिश, पानी, धूप हो और कपास पर कोई बीमारी न हो तो इस साल 25 लाख गांठ कपास का उत्पादन किया जा सकता है। पिछले साल बारिश की कमी के कारण केवल 9 लाख गांठ कपास का उत्पादन हुआ था। जिनिंग पेशेवरों ने बताया है कि इस सीजन में यह बढ़ेगा। पिछले साल 2021 मानसून के दौरान कई बार भारी बारिश हुई थी। इससे कपास का उत्पादन जो हाथ लगा था वो चौपट हो गया था। कपास की कमी के कारण जिनिंग चालकों को फरवरी और मार्च के महीने में ही ओटाई बंद करनी पड़ी थी। जिनिंग उद्योग को करोड़ों का घाटा उठाना पड़ा था। वहीं कपास 9 से 13 हजार रुपए प्रति क्विंटल की दर से बिकता दिखाई दिया था। इस साल भी कपास की अच्छी कीमत मिलने की उम्मीद में किसानों ने कपास की फसल को 10% अधिक बढ़ा दिया है। अब तक हुई बारिश से कपास की फसल की स्थिति फिलहाल अच्छी है। ऐसे में आने वाले समय में अगर भारी वर्षा हुई तो कपास के अच्छे भरे हुए लच्छे तैयार होंगे। सूंडी बीमारी का अगर प्रकोप नहीं होगा तो अच्छा उत्पादन होने की उम्मीद जताई जा रही है, लेकिन ये इस बात पर निर्भर करता है कि अगले महीने बारिश कैसी होती है। कपास के उत्पादन को लेकर 1 सितंबर के बाद तस्वीर साफ हो जाएगी। किसान आगामी अवधि में उचित मात्रा में बारिश के लिए प्रार्थना करते नजर आ रहे हैं। वहीं पिछले साल कपास की कमी के कारण जिनिंग व्यवसायिकों को समय से पहले ही जिनिंग बंद करना पड़ा था। इस वर्ष कपास की फसलों की स्थिति अच्छी है, इसीलिए उम्मीद है कि उत्पादन अधिक होगा और पिछले वर्ष की कमी इस वर्ष दूरी हो जाएगी। पिछले साल के नुकसान के कारण व्यवसायियों को कोई बड़ा वित्तीय कारोबार नहीं हुआ था। इस साल नया कर्ज लेते समय बैंक उन्हें कर्ज देंगे या नहीं, इस बात को लेकर संशय बना हुआ है। 100 गांठ कपास के उत्पादन के लिए 40 से 50 लाख की आवश्यकता होती है। इतनी पूंजी जुटाने के लिए बैंकों को तैयार करना होगा। वहीं कहीं कहीं 200 से 500 गांठें भी बन जाती हैं। जिनिंग प्रोफेशनल्स पूंजी को 1 करोड़ से बढ़ाकर 5 करोड़ करने का प्रयास करते नजर आ रहे हैं। गांठें तुरंत नहीं बेची जाती, अगर इसे बेचा भी जाता है तो इसका भुगतान तुरंत नहीं होता है। वहीं दूसरी ओर किसानों को कपास का भुगतान नकद में करना होता है और एक महीने तक का समय देने के बाद ही यह संशय बना रहता है कि विपरीत पार्टी की ओर से भुगतान समय पर आएगा या नहीं। प्रतिस्पर्धा के इस युग के कारण इस व्यवसाय में अब प्रतिस्पर्धा बढ़ती दिखाई दे रही है। लगभग 150 जिनिंग प्रोसेसिंग फैक्ट्रियां हैं और इस साल वे सब शुरू हो चुकी हैं और लगभग 25 लाख गांठ का उत्पादन संभव है। आने वाले समय में भारी बारिश नहीं होनी चाहिए, साथ ही लार्वा जैसे संक्रमण से फसल खराब हो जाएगी। सितंबर में जलगांव में राष्ट्रीय स्तर पर कपास सम्मेलन आयोजित करने की भी योजना बनाई जा रही है और फिलहाल ऐसे में अब उम्मीद है कि इस बार कपास का उत्पादन अच्छा होता दिखाई दे सकता है। Bureau report.